इस थार मोडिकेशन जे हमने बिलारू का मोडिफाइड किया है इसके बारे हम फुल डेटेल में बात करेंगे अब प्लीज मेरी वीडियो को लास्ट तक देखो इसमें हमने ओफ रोड असेसरी लगाई है और कौन सा मेट्रियर यूज़ करता और कितना टाइम लगता है इसको बिनाने में जे सब कुछ हम डेटेल में बात करेंगे आप मुझे इस्टाग्राम पर फॉलो का सकते हूँ डियास्थार मोडिकेशन पर उस पर डेली अपडेट देता रहता हूँ जे हमने आगे फ्रंट बंपर फुट्रेस सीट चेंज पीशे बैक बंपर इनका काम किया है जे गाड़ी हमारे बंदने के लिए पठान कोड से आई है अब बात करते हैं बंपर के बारे फ्रंट बंपर के जो बहुत गाड़ी को क्लासिक लुक दे रहा है जे गाड़ी ओफ रोडिंग में ज्यादा रह यूस होती है जे हमने आगे फ्रंट बंपर लगाया है जो की 3 mm शीट का है जे आप इसकी फिनिशिंग देख सकते हो यह हम टूके पेंट के साथ काम कियते हैं जे हम प्रोपर बैंडिंग के साथ काम करते हैं जे इसको कटिंग और वैल्ड करके नहीं यह प्रोपर बैंडिंग शीट होती है जे अंदर हमने लाइटें फिट की है जे ओपर की तरफ हमने बुल बार लगाई है जे आपको जे के बॉल्टिंग सिस्टम चाहिए वो भी हम लगा के दे सकते हैं कस्टमर की रुक्वार्मेंट जे फ्रन्ट फेस को पूरी फुल प्रटेक्शन देती है जे बंपर आपको किसी भी शहर में चाहिए हो तो आपको मैं ट्रांस्पोर्टिंग कर दूँगा आपको थार बलेरो स्कॉर्पियों का किसी भी शहर में चाहिए आपको मैं आपके शहर में ट्रांस्पोर्टिंग कर दूँगा इसको बनाने के लिए तीन से चार दिन लगते ह आपको पहले अडवांस पेमेट करनी होगी फिर हम इसका ओडर पर रेडी करते हैं आप सभी का कॉस्चन आता है कि ओफ रोड बंपर बहुत हैवी होता है आपको यह बता दूंगी यह सिरफ 15 से 20 किलो के आसपास इसका वेट रहता है गाड़ी को कोई प्रॉब्लम नहीं आती जे आप शेट की जो आप देख सकते हैं फुल हैवी जे आगे हमने फुट्रेस लगा के दिया है जो आपको कहीं देखने के लिए नहीं मिलेंगे जे आप डिजाइन देख सकते हैं फुट्रेस का जे टू डोर फुल सॉलेट जे हमने पेंट जो किया है ये हीट कोटिंग का पेंट किया है जे कभी भी रॉफ और फेट नहीं होगा ये आप देख सकते हैं ये प्रॉपर हीट पेंटिंग है ये नॉर्मल पेंट नहीं है जे पीशे का हमने बैक बंपर डिजाइन किया है आपको और किसी डिजाइन में बंपर चाहिए आप मेरे इंस्टाग्राम पर पेज पर जाकर मुझे वट्सप पर फोडो सेंड कर सकते हो जे जे पीशे का बैक बंपर जे बॉल्टिंग के साथ असानी से रिमूब करना हो रिमूब हो जाता है आपको जे एससरी कहीं भी चाहिए हो तो हम पूरे इंडिया में बेजते हैं यह तीन से चार दिन लगते हैं अब अंदर की हमने सीटे चेंज की है गाड़ी की जो बलारो की सीटे होती हैं बहुत अंकमफडेबल होती हैं जी हमने अंदर बकट सीट फिट करके दिए देख सकते हैं कि फुल सॉलेट जे पीशे क्या सोफा आपको मेरा काम और वीडियो अच्छी लगती है प्लीज लाइक और सब्सक्राइब मैं चैनल कीप शेरिंग इसी तरह से आपके लिए मैं न्यू काम क्रेशन लेकर आता रहूंगा ओके सर थैंक्यू तरह समय कीपड़ कि अपके सेंक्यू